आज महाराष्ट्र में नया साल शुरू होता है हमारे कैलेंडर के मुताबिक आज नया साल का पहला दिन है विदर्ब आज क्या कर रहा है आज विदर्ब में पूरे दिन विदर्ब के लोग उपोशन कर रहे हैं खाना नहीं खा रहे हैं क्यों नहीं खा रहे हैं तो उस याद में उस 36,000 किसानों की याद में जिन्होंने आत्मों बलिदान किया जिन्होंने खुदखुशी की इसलिए कि उन्हें महाराश्टर में इन्सान होने के हैसियत जीने का कोई हक बाकी नहीं रहा वो जो अनाज पैदा करते हैं उस अनाज को कीमत नहीं मिलती उनके बच्चे जो पढ़ते हैं लिखते हैं कॉलेज में जाते हैं उनके लिए महाराश्टर में कोई नवकरी नहीं रहती वो जिस कोईले के ख़दानों में काम करते हैं कोईदा लिकालते हैं जिस कोईले से बिजली बनती है जिस बिजली से बंबई जैसे शेहरों में 24 घंटे रंग्रेलिया लगती है विदर्ब में 8 घंटों से 14 घंटे तक पावर कट होता है लोड शेडिंग होता है किसानों के पंप के लिए बिजली नहीं रहती और खेत में पानी देने के लिए पानी नहीं मिलता जब हमने मैं विदर्ब की बात कर रहा हूँ लेकिन यही बात बोडों को लागू होती है और यही बात तिरपड़ा को लागू होती है यही बात गुर्खा को लागू होती है और यही बात बुन्देल खंड को लागू होती है जब हमने चार साल पहले भाजपा को महराष्ट्र में चुन के आने के लिए मदद की थी तो खुले हाथ मदद की विदर्ब के 60 सीट जो है उसमें से 40 सीटों में भाजप को हमने चुन के दिया था बोडोज की वही बात है आसाम में जो चुना हुए उसमें बोडोज ने बीजेपी को चुन के लाने में बहुत बड़ा योगदान दिया था आपसु का और बीजेपी का गटबंदन था और एक साथ चुनाव लड़े गए थे यही बात त्रिपुरा में है त्रिपुरा का पॉप्यूलेशन जो ट्राइबल का है उन्होंने आज के हाल में जो सरकार बनी उस सरकार में भाजब के लोगों को तो चुन के दिया खुद के लोग भी चुन के आए लेकिन सरकार किसकी बनी तो भाजब की सरकार बनी आज देश में आप कहीं भी पूछो तृपूरा में किसकी सरकार है तो आपको जवाब बिलेगा भाजब की सरकार है तृपड़ा की सरकार है ऐसा कोई नहीं बोलता महाराष्टर में पूछो सरकार किसकी है तो भाजब और शिवसेना की सरकार है बतलाई जाएगी जबकि शिवसेना की विदर्ब में सिर्फ एक सीट चुनके आई सिर्फ एक सीट विदर्ब की सरकार है कोई नहीं बोलता बंगाल का हिसाब भी वही है गोर्खा अलग राज मांग रहे है और कल तक मोदी जी की सरकार कहे रही थी हम आपके साथ है क्यों? इसलिए कि उनको गोर्खा लैंड पसंद है नहीं उनको दुश्मनी विभादी है मम्ता जी से इसलिए जो मम्ता का दुश्मन वो हमारा दोस्त लेकिन जब टाइम आ गया रास्ते पे उतर के लड़ने का तो मरे कम गोर्खा भाजब का एक भी आदमी नहीं मराए साथ पुर्खा लैंड में एक भी यही स्निती विदर्ब की है कास्तकार मरे कौन तो हमारे बच्चे हमारे किसान मरे पादी कहां गया हमारा पुच्चे महाराष्टर में गया जैसे के आप जानते होंगे विदर्ब में कौटन बनता है कपास बनता है विदर्ब में जो फैक्ट्रिया थी कपड़ा बनाने की वो सारी फैक्ट्रिया बंद हो गई सरकार उने बंद की महाराश्वा सरकार ने कानून लाया जिसके बदावलत हमारे कास्तकार को कॉटन बिकने को बाजू के राज में ज़्यादा पैसा दिया जाता था हमारे कॉटन को तेलिंगाणा में ज़्यादा पैसा मिलता था मद्यप्रदेश में ज़्यादा पैसा मिलता था लेकिन यदी हमारा फार्मर उसका कौटन का क्रॉप लेके टेलिंगाने में बिकने जाए तो उसको गिरफदार किया जाता था जेल में डाला जाता था वह एक खुद चार बार इस सिल्सिले में जेल में किया हूँ जब आपने कहा कि हम विदर्व का राज देंगे तब हमने पूरी मदद से आपको जिता के लाया यही बात हमने आसाम में देखी यही बात हमने त्रिपुरा में देखी यही बात हम बुंदेल खंड में देखते हैं नतीजा क्या हुआ जैसे अभी किसी ने आपको उफास से बतलाया मन की बात सुननी होती है तो मोदी जी के मन की बात सुननी होती है आपके और हमारे मन की बात को कोई स्थान नहीं रहता जिस आदमी ने खुद को देश का प्रथम सेवक कहा जिनके मुताबिक यदि वो सेवक है तो आम देश के आम मालिक आप और हम बनते हैं हमारी सेवा के लिए वो प्रथम सेवक बने आज के तारिक में चित्र इससे बिल्कुल विपरित है प्रथम सेवक प्रथम मालिक बने है और प्रथम मालिक प्रथम सेवक बने है हम सब नवकर है इस दिल्ली के सरकार के हम क्या मानते हैं वो कोई मायने नहीं रखता हमें क्या चाहिए उसका कुछ मतलब नहीं होता हमें जो भी चाहिए उससे ज्यादा इंपॉर्टन्ट रहता है कि दिल्ली को क्या चाहिए और दिल्ली हमें बतलाती है कि हमें विकास चाहिए सब का साथ सब का विकास मैंने भी मेरे दाड़ी के बाल कुछ सफेद कर दिये और एक हाज से बोला सबका साथ सबका विकास तालिया बजाओ तो हमारे देश वाले लोग तालिया बजाते है भाईया विकास आपके दिमाग में जो फिट है वो विकास हमारा विकास नहीं है आप यदि आम्दाबाद से बुले ट्रेन बंबई तक चलाओगे तो ये विकास मेरा कहां से हुआ आम्दाबाद की कुछ लोगों का शायद हुआ बंबई के कुछ लोगों का शायद होगा और आम्दाबाद के लोग आप जैसे आम लोग नहीं किसी आडानी का होगा और मंबई के लोग आप जैसे हमारे समान आम आदमी नहीं किसी रिलाइंस के मालिक अम्बानी का होगा अपने लिए विकास का कोई मंत्र इस सरकार ने अपने मुन से निकाला नहीं है हमारे ही शहर के नागपूर के मंतری गड़करी जी कहते है हर रोज हर रोज देश में 20 किलोमीटर रस्ता बनता है आपके यहां बना के नहीं मालूम नहीं मेरे यहां तो नहीं बना कोई रस्ता बनता होगा और कहीं विकास होता होगा और किसी का हमसे क्या मतलब है हमने कौन सा पाप किया हमने कौन सा गुना किया कि हमने बाकी लोगों के विकास के लिए आपको चुनके दिया हमारा भी कुछ विकास है हमारा भी कुछ मनता है मैं आपको वादे के साथ कहता हूँ यदि हमारे देश में इमानदारी से सारे देश का समान विकास होता सब को दो वक्त की रोटी खाने को मिलती सब के बच्चो को स्कूल में पढ़ाई मिलती सब जवानों को दौखरी मिलती तो नम हम यहां खड़े होते ना आप वहां बैठे रहते हम राज क्यों मांग रहे है हम इसलिए मांग रहे हैं कि इस देश में एक वर्ग है एक हिस्सा है जो आगे की और बढ़ते जाता है और एक हिस्सा है जो उतनाई पीछे की और घसरता है जो आगे बढ़े तो जरूर आगे बढ़े मुबारोखो बदाई हो लेकिन आगे बढ़ने वाले को ये ख्याल करना चाहिए कि कहीं तो भी नीव का पत्थर जो बनता है वो आपकी और हमारी लाशों से बनता है हम मरते हैं इसलिए आप जीते हो और जब हम मरते हैं तो हमारे जीवन को तो कोई कीमत नहीं मिली लेकिन हमारे मौत की तो कीमत चुकाते जाईए कम से कम हमारे अगले आने वाली पीड़ी के लिए कुछ रोटी, कुछ कपड़ा, कुछ मकान, कुछ नौकरी इसकी व्यवस्था करते जाईए और यदि ये नहीं करनी है तो फिर क्यूं आप हमसे कहते हो कि हम सब का विकास, सब का भला करने को आए है क्यूं आप हमसे कहते हो कि आप हमारे प्रधान से वक हो क्यूं आप हमसे कहते हो कि हम आपके लिए ऐसा देश ले आएंगे जिसे देखते देखते आप चौका जाओगे ये सब जूटी बाते हैं साहाब हिंदी में जिसे जुमले बाजी कही जाती है ये सब जुमले बाजी की बात है जुमले बाजी की बात किस से की जाती है आप से और हम से क्योंकि हम साधारन लोग हैं हम आपके डाव पेच में लपेटे जाते हैं हमें ठगाना बहुत आसान है हम न तो बहुत पड़े लिखे न तो बड़े बड़े धन्दा करने वाले न तो हमारे पास किसी हीरो की फैक्टरिया लगी है न तो हमारे पास हवाई जहाज की कमपनिया जो बंद पड़ी हमारी है हम ऐसे लोग हैं जो रोज के खाने के लिए दो वक्त के खाने के लिए मोहताज है एक दूसरे का चेरा देखते है जब मैं कोर्ट में बैस कर रहा था बंबई में कुछ महीनों पहले कोर्ट में हमसे पूछा कि अड़े साहब विदर्ब के किसान क्यूं हात्मत्या करते हैं और जो जबाब मुझे दिखा जो मैंने कोर्ट को बतलाया वो जबाब मैं आपको आज बतलाता हूँ विदर्ब के किसान इसलिए आत्महत्या नहीं करते कि उनके फसल को अच्छा पैसा नहीं मिलेगा या तो बारिश नहीं हुई या तो उनकी बहु बेटियों को शादी में कैसे जावे इसकी फिक्र है या तो उनको बच्चों के लिए स्कूल में जगह नहीं है या नौकरिया नहीं है इसलिए कोई आत्महत्या नहीं करता किसान उस कारण आत्महत्या करता है कि वो करजा लेके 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 इस स्थिती में आ गया है कि अब कोई बैंक उसे करजा देने को तयार नहीं घर में पूरा खाना खतम हो चुका है एक पैसा पॉकेट में नहीं है और उसकी बीबी और बच्चे कहते है कि थोड़ा सा कहीं से मांग के ले आओ खाने को कुछ तो उसे शर्म आती है कि घर के बाहर जाए और फिर से एक बार अपने गाओं में हाथ फेरे कि भईया कुछ खाने के लिए हमें दे दो इस स्थिती में जब एक मर्द पहुंचता है जब उसे दिखता है कि उसकी बीबी भूकी बैटी है उसका बच्चे को खाने के लिए वो खाना ला भी नहीं सकता लाचारी से मांग मांग के वो अपने भाजू वाले से मांगेगा जो उसके इतना ही गरीब है जो किसी सेट से मांगेगा वो सेट कहेगा भाईया आपको करजा दे दे के हमारा खत्म हो गया हम आपको अब कुछ नहीं दे सकते ऐसे आदमी को गाओं में अपना मूँ दिखाने की शरम आती है उसे शरम आती है कि अपने बीबी का चेहरा देखे अपने बच्चों का चेहरा देखे उसका दिल फट जाता है सिवा बोत उसके सामने कोई रास्ता नहीं रहता उसे मरना जरूरी हो जाता है और ये स्थिती हमने और आपने अपने खुद के भाईयों पर लाई क्या हमने ऐसे लोगों पर विश्वास रखा जिनों ने कहा हम ये स्थिती बदल के देंगे जब ये स्थिती बदलती नहीं है तब स्थिती बदलने के लिए विचार बदलना जरूरी हो जाता है मैं आपके सामने NFNS के दरिये नया विचार रख रहा हूँ इस विचार का जिकर मेरे से आये हुए लोगों ने किया मैं दुबारा दुहरा रहा हूँ विचार इसी बात का होना पड़ेगा कि अब स्थिती बदलने के लिए हमने क्या करना चाहिए जैसे मैंने कल मेरे भाषन में आपके कुछ लोगों से का स्थिती बदलने के लिए किसी दूसरे के खंदे पे बंदुक रखके गोलिया मत चलाईए बंदुक खुद को उठा के गोली चलानी पड़ती है तब सामने वाले की स्थिती बदलती है मैं खून की बात नहीं कर रहा हूँ मैं खून खराबे के बारे में बोल नहीं रहा हूँ मैं आप से आपके बच्चों की जान नहीं मांग रहा हूँ वो दिन गए जब नेता जी जैसे कोई लीडर आके खड़े रहते थे और कहते थे आप मुझे खून दो मैं आपको आज़ा दी दूँगा खून बहता है बहाया जाता है लेकिन वो लास्ट रिजॉर्ट होता है वो आखरी दम के लिए रखा जाता है आपको बदल यदि लाना है तो बदल लाने के लिए आपको अभी की सत्ता को उठा के फेक देना होगा और खुझ सत्ता में बैठना होगा हम जब मालिक है तो वो जो प्रथम सेवक की खुरसी है वो हमारी खुरसी है हमने वह बैठना जरूरी है बले ही वो विदर्भ में क्यों न हो बले ही वो कर्भी अंगलांग जैसे छोटे से प्रदेश में क्यों न हो बले ही वो कुकी लैंड जैसे अती छोटे प्रदेश में क्यों न हो हमने हमारे यहां खुद का राज लाने की ज़रूरत है अब ये बात आसान नहीं है ये मैं समझता हूँ आप हमारे जैसी पॉलिटिकल पार्टी चार-चार छे-छे महीने पुरानी पार्टिया है हमारी पार्टी बनके हार्ड़ी छे महीने हो रहे है छे महीने भी नहीं हुए पाच-चार-पाच महीने हो रहे है इलेक्शन लड़ते समय हम किस से लड़ रहा है इलेक्शन सामने में कॉंग्रेस जैसी पार्टी है जो सौ साल से राज करते आ रही है सौ सौ साल पुरानी पार्टी है बीजे पी जैसी पार्टी है जो जनसंक अप जाने के बाद करीबन पचास साथ साल से इस देश में मौजूद है पांच महीने का बच्चा और साथ और सौ साल के बुजर्ग इनमें कोई लड़ाई नहीं हो सकती है यह हम समझते है लेकिन हम यह भी समझते है कि उनको जीत के लाने के लिए हमारी आस पकटनी पड़ी थी हमसे भीक मांगनी पड़ी थी हमारे वोट लिये थे तब कहीं जाके वो चालिस सीटों पे चुनके आगे हम इलेक्शन लड़ेंगे भले जीते या हरे एक बात तो साफ होगी हमारा एक भी वोट आपको नहीं जाएगा आप यदि सोचते हैं कि हमारे बदावलत दुबारा चुनके आएंगे और मोदी जी की सरकार 2019 से और 5 साल मन की बात सुनाते बैठेगी तो आप गलत फ़हमी में है हम आपको दुबारा चुनके नहीं देंगे हम जीते या हम हारे आपको दुबारा चुनके नहीं देंगे ये एक तरीका होता है अपने प्रॉबलम का विचार करने का और दूसरा तरीका होता है जहां कहा फिर वो ग्राम पंचायत हो या पार्लियमेंट हो जहां कहां चुनाव है हमारे लोग लड़ेंगे आईसी जगे चूज कीजिए जहां अपनी ताकत है आईसी जगे नहीं चूज कीजिए जहां अपनी ताकत नहीं है लेकिन आईसी जगे जरूर चूज कीजिए जहां अपनी ताकत है और चुनाव लड़ेगे तो कौन लड़ेगा मैं नहीं नीरज बाबु जैसे कोई भुज़र्ग नहीं चुकि आपके प्रमोट बोडो जी हमसे बहुत ज्यादा जवान है लेकिन तभी भी उनके उमर के लोग नहीं चुनाव लड़ेंगे तो नया खून चुनाव लड़ेगा यंग लोग चुनाव लड़ेंगे यंग लोग खुद की तरफ देखने का अलग नजरिया रखते है हमारी जनरेशन हमारी तरफ देखने का अलग नजरिया रखता है हम मोदी जी के बातों में फस पड़े शायद यंग जनरेशन इन बातों में दफसे शायद उनको कोई और रास्ता दिखे जो हमारी बूड़ी आंखे देख नहीं पाती है मैं जानता हूँ कि जो विदर्ब की मूव्मेंट मेरे दादा जी ने चालू की वो यदि सचमुछ लड़ी जाएगी तो मेरे पोते लड़ेंगे लेकिन उन्होंने ही लड़ना ज़रूरी है क्योंकि हमारी जनरेशन अब हमारे जीवन के शाम की ओर चल पड़ी है अन्हेरा साफ सामने दिख रहा है आपकी जनरेशन है जिनके पीछे सूरज उग रहा है पूरा आपके सामने का प्रकाश साफ दिख रहा है ये मार्ग आपके लिए है आपको इस पर चलना पड़ेगा और यंग जनरेशन ने अगले चुनाओं में सक्रिय भाग लेना पड़ेगा इलेक्शन कॉंटेस्ट करके इलेक्शन जितान के देने तक का हर रोल यंग जनरेशन को पार करना होगा आसान रास्ता नहीं है लेकिन सब ने इसी रास्ते पे चलके अपनी आजादी हासिल की थी गांदी जी जब आफरीका से भारत लोटे बहुत बड़िया वकालत थी उनकी आफरीका में लोग सोचते हैं कि गांदी जी की वकालत कभी नहीं चली ये गलत बात है एक उधारन था गांदी जी ने बकालत जब चलू की तो बंबई के हाई कोर्ट में चलू की और पहली बार जब वो बहस करने को कोर्ट के सामने खड़े रहे तो वो उनके किताब में लिखते है My Experiments with Truth बोलके जो उनकी किताब है बड़िया किताब है उस किताब में वो लिखते है कि जब मैं कोर्ट के सामने खड़ा हुआ मेरे को पसीना छूटना चालू हुआ मेरे मूँ में सूखा पड़ गया मेरे आख के सामने अंधेरा चाने लगा और मैं बगेर एक लफज बोले कोर्ट से भाग गया बाहर लोग समझते हैं कि गांदी जी की वकालत चली नहीं ऐसी बात नहीं है गांदी जी आफरिका में बहुत काबिल वकील हुआ करते थे उनकी तीन-तीन आफिसेस थी सारे आफरिका में इंडियन ओरिजिन का सबसे बड़ा वकील समझे जाते थे वो जब आफरिका छोड़के भारत लोटे तब उन्होंने कहा था कि एक साल में भारत आजाद कर दूगा एक साल में साहब उसके बाद भारत को आजाद होने चालिस साल लगे इतनी लंबी मेहनत करनी पड़ती है इतना लंबा रास्ता तै करना पड़ता है वापिस आने के बाद कॉंग्रेस को पोलिटिकल स्वरूप किसी ने दिया तो महत्मा जी ने दिया बले ही खुद वो कभी कोई चुदाव नहीं लड़े लेकिन कॉंग्रेस पार्टी को देश व्यापी स्वरूप इस एक आदमी ने दिया आपको आपका रोल उस तरीके से समझना जरूरी है मैं जानता हूँ कि हपसुने बीच-बीच में चुनाव लड़े है मैं जानता हूँ गुर्खा लैंड ने भी चुनाव लड़े है बोडोस ने भी चुनाव लड़े थे और बुन्देल खट ने भी चुनाव लड़े है विदर्ब भी एक वक्त चुनाव लड़के पार्लेमेंट में चार हमारे यहां से साथ MPs बैटते है चार विदर्ब के थे और लेजिसलेचर में सत्रा एमेलेज हमारे थे उसके बाद वक्त ने करवट पल्टी और हमारे नसीब भी खतम हो गए अब वक्त आया है कि वक्त फिर करवट पल्टे और हम दुबारा जीत के वहाँ जाए ये होने के लिए जो बदल आना है वो आपके हाथ से इसी साल आना होगा क्योंकि 2018-2019 में जो इलेक्शन आएंगे उसमें आपके सामने दो साफ साफ करता हुए है एक मोदी जी को हराना बाजब को खतम करना ये सरकार को दिकाल देना और दूसरा करता हुए है खुद की सरकार बनाना खुद सत्ता में आना और सत्ता में आने के बाद खुद का राज बनाना जब तक आप अपना राज नहीं बना सकते तब तक आपके समस्या नहीं खतम होगी जब आपका राज बनेगा तब पैसा आपका होगा सिविल सर्विस आपकी होगी कोर्ट सापके होगे पुलीस आपकी होगी सारी सरकारी यंत्रना आपकी होगी और आप जो तै करेंगे वो काम आपके लिए पहले किये जाएंगे यदि वैसा नहीं होता है तो आपको हक बनता है कि आप से चून के दिये दुमाईंदों को आप निकाल सकते हो मैं हर दम कहता हूँ यदि विदर्ब में सरकार होती और हमारे MP ने हमारी बात नहीं मानी रहती तो हमारे लोगों ने रोज सबेरे उसके घर पे जाके उसके दर्वाजे पे धक्के देके उसको बाहर दिकालके दो लाते मारी रहती क्यों? क्योंकि वो हमारा राज है हमारा MP है हमारा email है हम चाहो जो कर सकते हैं ये बात आप नहीं कर सकते जब मोदी जी के राज में आप उनके कन्दे से कन्दा लगा के बैठते हो आपको पूरा साफ साफ विचार रखना होगा अपने दुश्मन कौन है और अपने मित्र कौन है दुश्मन वो होता है जो खुद का स्वार्थ आपके हिद पर पैर रख के हासिल करता है आपका दुश्मन वो है जिसने खुद को बड़ा बनाने के लिए आपको छोटा बना दिया ऐसे लोगों को दुश्मन कहते हैं और ऐसे लोगों के खिलाफ आपको खड़ा होना पड़ता है मैं जाते जाते इतना ही करूंगा कि आप देश के अलग-अलग हिस्सों से आए आप बहुत बड़ी संख्या में पूर्वी भारत से आए है विदर्ब के लोग भी जो 500 लोग यहां पहुँच चुके हैं मैं उनके लिए दन्यवाद देता हूँ आप सबको बोडो लैन्ड के मेरे हिसाब से कितने 900 लोग आए है उनको मैं दन्यवाद देता हूँ बाकी छोटे राज्यों से कम ज्यादे प्रमाण में लोग आए है तभी भी टिप्रा लैन्ड से शाहिद 200-300 लोग आए है और कर्बी अंगलांग और कुकी लेंड से कुछ कम संख्या में लोग आए हैं, गोर्खास तो हाजिर हैं ही दिली में ही रहते हैं, गोर्खास काफी संख्या में आएं, ये सब जन जिनों ने आज राजगाट से लेके पारलेमेंट स्ट्रीट तक मोर्चा निकाला, अच्छा शांती प्रदान की जुलुस कैसे निकलना चाहिए ये दिखाया इनको सब को मैं धन्यवाद देता हूँ मैं नैशनल प्रेसिडेंट के हैसियत में मैंने सब गटक पार्टियों को रिक्वेस्ट की थी कि कोई भी वुफ्ट ट्रेन में नहीं चड़ेगा पिकिट लिये बिना दिल्ली नहीं आएगा ये हमारी संपत्ती है ट्रेन हमारी है ये देश हमारा है ये हमारे पुलीस है ये हमारी सिविल सर्विस है ये हमारी रेलवे है इनको कुछ आच नहीं पहुँचेगी आज रस्ते का ट्रैफिक बंद नहीं होगा, आप कतार तोड़ के नहीं चलेंगे, बीच में कोई घुज गया तो उससे मार पीट नहीं करेंगे, ये मेरे को हमारे नाकपूर के लोगों को पाचवाचवार समझाना पड़ता है, क्योंकि हम गरम मिजाज के हमारा खूद बहु झाल